नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आपके अपने success2u YouTube channel में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे BA Model Paper session 2020-21, यानी कि आज सीरीज़ नंबर है फिफ्थ, यानी कि इससे पहले मैंने चार वीडियोज़ अपलोड की हैं BA Model Paper की। तो अगर आपने वीडियो नहीं देखी तो चैनल पे जाके देख सकते हैं। तो चलिए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करेंगे। बहुत सारी जानकारी आपको इस वीडियो मिलने वाली है, क्योंकि आप सभी को मालूम है कि 2021 आ गया है, आने वाला है, ठीक है। तो इसमें बहुत सारे चेंजेस हुए हैं, यानी कि कोविड की वजह से पेपर का मॉडल और किस प्रकार से एग्ज़ाम होंगे, ऐसे बहुत सारी जानकारी आपको जानना ज़रूरी है, क्योंकि बहुत सारे अपडेट भी आए हैं, ठीक है। तो इस बार कैसे एग्ज़ाम होंगे, कैसे क्वेश्चन पेपर आएंगे, सारी जानकारी आपको इस वीडियो में आगे मिलने वाली है। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखते रहिएगा। और ये क्वेश्चन की जो सीरीज़ है, ये बीए के जितने भी छात्र हों, चाहे first year, second year, third year, तीनों ईयर के छात्र के लिए वीडियो इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसमें बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने इसमें रखे हैं जो कि आप सभी के एग्जाम के लिए पूरी तरह हेल्पफुल होने वाले हैं। तो पैंडमिक की वजह से इस बार एग्ज़ाम्स जो होंगे वो आई होप मल्टीपल या फिर ऑब्जेक्टिव, मल्टीपल और ऑब्जेक्टिव बेस पे होंगे एग्ज़ाम आप सभी के, ठीक है। 90% चांसेस यही हैं, क्योंकि बहुत सारी यूनिवर्सिटी ऐसी हैं जो ऑफलाइन एग्ज़ाम कराएंगे, लेकिन बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ ऐसी भी हैं जो ऑनलाइन ही एग्ज़ाम प्रेफर करेंगे, क्योंकि कोविड की वजह से, ठीक है। तो फिलहाल चांसेस ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों के हैं, लेकिन जो क्वेश्चन का बेस होगा वो मल्टीपल या ऑब्जेक्टिव ज़्यादा चांसेस हैं, ठीक है। सब्जेक्टिव भी आएंगे, यानी रिटर्न भी, भी आप लोगों को हो सकता है, लेकिन इसके चांसेस ज़्यादा हैं कि क्वेश्चन मल्टीपल होंगे। एक क्वेश्चन होगा, चार आंसर होंगे, चार उसके ऑप्शन होंगे, जो राइट होगा उससे आप लोगों को टिक करना होगा। तो चलिए देखते हैं कौन-कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और हिंदी साहित्य के सबसे टॉप लेवल के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो एग्जाम में कई बार लगातार पूछे जा चुके हैं, वही मैं आप तक बताने वाला हूं आज। तो पहले मैं आप लोगों को बता देता हूं कि BA exam question answer ये वेबसाइट है आपकी अपनी, आप सभी के लिए भी मैंने बनाई। यहाँ पर बहुत सारे मैंने क्वेश्चन बीए से रिलेटेड अपलोड कर दिए हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक मिल जाएगा, तो आप वहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन ऑनलाइन आप पढ़ सकते हैं। और फिलहाल फेसबुक पे भी हमें आप पेज पे ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए आज की पहले सीरीज को स्टार्ट करते हैं, जिसमें कौन-कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि इस वीडियो में जितने भी क्वेश्चन वो कबीर दास जी से रिलेटेड हैं, क्योंकि आप सभी को मालूम है कि एग्जाम में हिंदी साहित्य में, ठीक है, हिंदी के जो पेपर होता है उसमें कबीर दास जी से रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो अगर आप ये वीडियो पूरी कवर कर लेते हैं तो कबीर दास जी से रिलेटेड जितने भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, आई होप आप सभी के कंप्लीट हो जाएंगे। तो पहला क्वेश्चन है कि निम्न में से कबीर पंथ के प्रवर्तक कौन थे? ऑप्शन मिल जाएगा तुलसीदास, रहीमदास, कबीरदास, केशवदास। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर जिन छात्रों को मालूम बेशक कमेंट करके आप बता सकते हैं, ठीक है।
तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा मैं बताऊंगा, क्योंकि मुझे बताना ज़रूरी है, क्योंकि आप वेट कर रहे होंगे, बहुत सारे छात्र को नहीं मालूम होगा इसका राइट आंसर, लेकिन इसका राइट आंसर हो जाएगा कबीर पंथ के प्रवर्तक कबीर दास जी हैं। ध्यान से समझिएगा, क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है और बहुत टॉप लेवल के क्वेश्चन है, ठीक है। यहाँ पर मैं पार्टिकुलर कबीर दास जी के सारे क्वेश्चन बता रहा हूँ, लेकिन एग्जाम में मिक्स क्वेश्चन होंगे, कुछ कबीर दास, कुछ तुलसीदास आए ना, ऐसे ही कुछ, ऐसे हजारी प्रसाद द्विवेदी और बहुत सारे लेखक जो कवि हैं उनसे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तो उसमें मिक्स क्वेश्चन रहेंगे, ठीक है। तो इसलिए आप कंफ्यूज मत होइएगा, क्वेश्चन सही से समझिएगा। लिखा है बेगम देश को कबीर और क्या नाम देते हैं। कोई बेगम देश है जहाँ पर कबीर दास जी उसको कुछ और नाम से भी पुकारते हैं या उसे कुछ और नाम देते हैं। तो ऑप्शन इसमें है कि अमरपुर, यमपुर, सीतापुर, स्वर्गपुर, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा अमरपुर, ओके, अमरपुर। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है कि कबीर हिंदी साहित्य के किस काल के कवि थे। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बहुत ही है, इसको आपको इसका आंसर जानना बहुत ही ज़रूरी है। नंबर एक है आदिकाल, छायावादी काल, भक्त काल, रीति काल। ये क्वेश्चन ना कि आपके हिंदी के लिए ही इम्पोर्टेंट है, बल्कि आप अगर किसी कॉम्पिटेटिव एग्जाम या कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं तो उसमें भी बहुत ही जा-, बहुत ही उसके लिए इम्पोर्टेंट क्वेश्चन, क्योंकि उसमें भी पूछ लिए जाते हैं क्वेश्चन इस प्रकार के, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो क्या हो जाएगा, अगर आपको मालूम है तो बेशक कमेंट करके बता सकते हैं। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी नंबर, भक्तिकाल, ठीक है। कबीरदास जी भक्तिकाल के कवि थे। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न में कबीर की वाणी का संग्रह किस में था। नंबर एक है शब्द रमैनी बीजक और डी नंबर इनमें से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आई होप आप सभी को मालूम ही होगा, क्योंकि बहुत ही ईजी है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बीजक, क्योंकि बीजक के ही तीन पार्ट हैं, साखी, शब्द, रमैनी, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी, ओके। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि कबीरदास जी किस जाति के थे। ऑप्शन आपको मिल जाएंगे दुनिया, जुलाहा और दर्जी, उपरोक्त में से या इनमें से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा कबीरदास जी जुलाहा जात के थे, इसलिए राइट आंसर इसका हो जाएगा बी नंबर। ध्यान दीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सभी जितने भी हैं इसमें, ठीक है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। लिखा है कबीर दास के प्रमुख शिष्य कौन थे। ऑप्शन एक है रैदास, धर्मदास, रस खान, देव। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा कबीर दास के जो प्रमुख शिष्य वो थे धर्मदास थे, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर। इसमें जितने भी क्वेश्चन हैं सारे आई होप आप सभी को इजी लग रहे होंगे और आप सभी इन क्वेश्चन को एक ना एक बार पढ़े ज़रूर होंगे, चाहे आप टेंथ में या ट्वेल्थ में।
या फिर आप लोग किसी और माध्यम से पढ़े होंगे, लेकिन सभी के बारे में सबका राइट आंसर सभी को शायद नहीं मालूम होगा, लेकिन क्वेश्चन सबको ध्यान में आ रहे होंगे कि हाँ ये मैंने क्वेश्चन पढ़ा है, ये पढ़ा है। लेकिन एक बार मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, अगर आप ध्यान से समझेंगे तो आपको आगे के लिए भी ए, यादगार हो जाएगा, यानी आप आगे भी अगर कोई एग्जाम की तैयारी करेंगे उसमें भी आप लोगों को ये याद रहेगा, ठीक है। तो इसलिए ध्यान से समझिएगा एक एक क्वेश्चन का आंसर। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है कि कबीर दास का जन्म कब हुआ था? ऑप्शन मिल जाएगा चौदह सौ अट्ठासी और पंद्रह सौ पचास, तेरह सौ अट्ठानवे और सोलह सौ। मैं ये पहले क्लियर कर देता हूँ कि कबीर दास जी के जन्म के बहुत सारे मतभेद हैं, बहुत सारे लेखक, बहुत सारे कवि इनका जन्म किसी और सन में मानते हैं, बहुत सारे किसी और सन में मानते हैं, कोई कहाँ पर मानता है, कोई कहाँ पर मानता है। लेकिन जो कबीर दास जी का जो जन्म है वो मेरे अकॉर्डिंग जहाँ तक मैंने रिसर्च किया है वो है तेरह सौ अट्ठानबे। हो सकता है बहुत सारे छात्रों ने जो पढ़ा हो वो हो सकता है पंद्रह सौ पचास पढ़ा हो या फिर चौदह सौ अट्ठासी पढ़ा हो, लेकिन मेरे अकॉर्डिंग मेरे जो मैंने रिसर्च किया उसमें तेरह सौ अट्ठानबे ही मैंने पाया है, तो इसलिए मैं राइट आंसर सजेस्ट करूँगा तेरह सौ अट्ठानबे। ओके, अगला क्वेश्चन है कि बीजक के कितने भाग हैं? आठ, चार, तीन, सात। तो बीजक के जो पार्ट हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछे जा चुका है। क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा तीन। बीजक के जो भाग हैं वो तीन हैं, वो कौन कौन से मैं ये भी आप लोगों को बता देता हूँ। पहला है साखी, ठीक है, साखी, शब्द है, ठीक है, और रैमनी है, ठीक है, ये जानना आपको बहुत ही ज़रूरी है, ठीक है, तो आप लोग ध्यान में रखिएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। कबीर किस शासक द्वारा अनेक बार प्रदंडित हुए? ऑप्शन है सिकंदर लोदी, अकबर, बीरबल से सासूरी। इस क्वेश्चन का क्या राइट आंसर हो जाएगा आप लोग को मालूम है तो बेशक कमेंट करके बता सकते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर जाएगा कबीर दास जी सिकंदर लोदी के द्वारा कई बार प्रदंडित किए गए थे, ठीक है। अगला क्वेश्चन को ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है कि गहना एक कनक ते गहना, ये पंक्ति किसकी है? जायसी, तुलसीदास, भूषण, कबीरदास। अगर ये क्वेश्चन एग्जाम में आपके आ जाएगा तो बहुत सारे वहाँ उसमें क्वेश्चन होते हैं अलग-अलग लेखक से, तो आप लोग कंफ्यूज हो जाएंगे कि ये किसने कहा था या किसकी पंक्ति है, तो वहाँ पर आपको ध्यान देने की बात रहेगी। तो यहाँ पर आप लोगों को राइट आंसर सिलेक्ट करना होगा वहाँ पर डी नंबर कबीरदास जी, ठीक है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि मुसलमानों के अनुसार, सॉरी यहाँ पर रा नहीं लगा है, अनुसार होना चाहिए, ठीक है, आप समझ लीजिएगा।
अनुसार कबीर के मुस्लिम गुरु कौन थे? शाहजहां, शेख तकी, मोहम्मद शाह रंगीले, उस्मान। तो क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा मुसलमानों के अनुसार कबीर दास जी के जो मुस्लिम गुरु थे वो थे शेख तकी। राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर। दोस्तों मैं आपको बता दूं कुछ क्वेश्चन टाइप करने में मिस हो गए होंगे तो उसे इग्नोर कर देना, क्योंकि टाइप करने में एक दो वर्ड मिस्टेक हो जाते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि कबीर दास के पिता का क्या नाम था? दशरथ, नीरू, नंद, बलवान। तो फिलहाल इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों कबीर दास जी के पिता का जो नाम था वो था बी नंबर, यानी कि नीरू। ओके, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि कबीर की जीवनी पर प्रकाश डालने वाला ग्रंथ। ऑप्शन मिल जाएगा विरह लीला, विरह लीला, शब्द, कबीर परिचय, इनमें से सभी। आई होप इस क्वेश्चन का राइट आंसर बहुत सारे छात्रों को मालूम होगा। इस क्वेश्चन का राइट आंसर मैं सजेस्ट करूंगा, यानी कि जो राइट आंसर हो जाएगा इसका वो हो जाएगा सी नंबर, कबीर परिचय, ठीक है। कबीर दास जी के जीवन पर प्रकाश डालने वाला ग्रंथ है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि बीजक किस सन में संकलित हुआ था? तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये जानना आपको जरूरी है। ऑप्शन मिल जाएंगे उन्नीस सॉरी पंद्रह सौ दस, सोलह सौ और चौदह सौ चौंसठ और पंद्रह सौ पचास। ओके, तो बीजक जो संकलित की गई थी, यानी जो बनाई गई थी या फिर इसकी रचना हुई थी, वो हुई थी चौदह सौ चौंसठ ईस्वी में, इसलिए राइट आंसर इसका हो जाएगा सी नंबर। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि साखी किस भाषा में है? गुजराती, बी नंबर है राजस्थानी, पंजाबी, मिली खाड़ी बोली, नेपाली, फारसी। तो क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा, जो साखी है वो नेपाली सॉरी राजस्थानी, पंजाबी, मिली खाड़ी बोली में है, इसलिए राइट आंसर इसका हो जाएगा बी नंबर। ओके, ध्यान दीजिएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न में से साखी में कौन सा छंद प्रयुक्त है? सोरठा, रोला, चौपाई, दोहा। तो बेशक इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा डी नंबर, दोहा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि कबीर दास के गुरु का क्या नाम था? ऑप्शन एक है नरहरिदास, रामानंद, रामानुज, रैदास। अभी ऊपर क्वेश्चन एक रिपीट हुआ था कि मुसलमानों के अनुसार कबीर दास की मुस्लिम गुरु कौन थे, तो वहाँ पर आपने शेख तकी को सिलेक्ट किया था। लेकिन अगर क्वेश्चन ऐसा हो कि कबीर दास जी के गुरु का क्या नाम था, तो वहाँ पर आप सिलेक्ट करेंगे क्या? रामानंद, ठीक है। अगर क्वेश्चन ऐसे हो तो आप ध्यान दीजिएगा दोनों क्वेश्चन पे, ठीक है, कंफ्यूज मत होइएगा। रामानंद। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न में से बीजक का संग्रह कबीर के कौन से शिष्य ने की थी? धर्मदास, रैदास, पीपा, धन्ना। क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, कबीर दास जी के जो बीजक संग्रह का, यानी कि निम्न बीजक का जो संग्रह किया था, उनके जो शिष्य थे वो धर्मदास थे। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर।
अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से शब्द का मतलब क्या है? ऑप्शन एक है स्वर्ण, शबनंद, शब्द, शब्दकोश। तो जो शब्द का आ, मतलब है वो है शब्दकोश। क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर। ओके, अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि कबीर की पत्नी का क्या नाम था? नंबर एक है नंदिनी, बी नंबर है उपमा, सी नंबर है रीमा, डी नंबर है लोई। तो आई होप क्वेश्चन का राइट आंसर आपको मालूम ही होगा। फिलहाल क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर लोई। ओके, अगला क्वेश्चन है कि कबीर पंथ का निर्माण इनमें से किस सिद्धांत से हुआ था? नंबर एक है धर्म, आराधना, भारतीय ब्रह्मवाद और विरह। तो फिलहाल इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा सी नंबर, भारतीय ब्रह्मवाद। ओके, सिलेक्ट करते हैं हम राइट आंसर इसका सी नंबर। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम। अगला क्वेश्चन कह रहा कि हमन है इश्क मस्ताना पंक्ति किसकी है? तो सिंपल सा क्वेश्चन है कि हम बात कर रहे हैं इस वीडियो में बिहार कबीर दास जी की, तो इसलिए राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर। ओके, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। लिखा है कि निम्नलिखित में से कबीर ने अपने काव्य में श्रेष्ठ किसे माना है? नंबर एक है गुरु को, बहन को, पुत्र को, पत्नी को। तो क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा निम्नलिखित में से जो काव्य में श्रेष्ठ माना है वो गुरु को माना है, इसलिए राइट आंसर इसका हो जाएगा ए नंबर। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न में से, निम्न में से या निम्न में कबीर की उलट बांसियों में कौन सा रस प्रमुख है? नंबर एक शांत, वियोग, संयोग, इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा शांत। ठीक है, ए नंबर शांत रस। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न में कबीर का संबंध किससे है? द्वैतवाद, अद्वैतवाद, अभेदवाद, शुद्धतावाद। ठीक है, शुद्धा द्वैतवाद। तो फिर आगे क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा अद्वैतवाद से है। ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा गया, तो ध्यान दीजिएगा इस पर। बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा अद्वैतवाद। ठीक है, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। लिखा है कि कभी सॉरी कबीर चरित्र बोध के अनुसार, कबीर चरित्र बोध के अनुसार कबीर का आविर्भाव कब हुआ था? तेरह सौ इक्यासी, अट्ठारह सौ चालीस, चौदह सौ इक्यासी, तेरह सौ अट्ठानवे। क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा कबीर चरित्र बोध के अनुसार कबीरदास जी का आविर्भाव तेरह सौ अट्ठानवे ईस्वी में हुआ था। राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि कबीर निर्गुण काव्य धारा के किस शाखा के प्रवर्तक थे? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से समझिएगा। कबीर निर्गुण काव्य धारा के किस शाखा के प्रवर्तक थे? कृष्णाश्रयी, ज्ञानाश्रयी, प्रेमाश्रयी, रामाश्रयी। क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ज्ञानाश्रयी। सिलेक्ट करिएगा बी नंबर क्वेश्चन का आंसर। ठीक है, ज्ञानाश्रयी। अगला क्वेश्चन है कि कबीर पर प्रकाश डालने वाला ग्रंथ कौन है? नंबर एक छत्र प्रकाश, भक्तमाल, ए और बी दोनों, इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर, भक्त माल। अगला क्वेश्चन है कि विगुचन किस कवि का प्रिय शब्द है जो माया भी है और विभ्रम, ठीक है, विभ्रम भी है, विभ्रम। तो फिलहाल इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा कबीरदास। राइट आंसर क्या हो जाएगा? कबीरदास, ए नंबर। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि कबीर का, कबीर के पुत्र का या कबीर का पुत्र का क्या नाम था? ऐसे भी क्वेश्चन हो सकते हैं, थोड़ा टाइप करने में मिस हो सकते हैं, ठीक है। तो ऑप्शन मिल जाएंगे रघुदास, रघुवर, कमाल, इनमें से कोई नहीं। तो फिर अगले क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा कबीर दास जी के पुत्र का जो नाम था वो कमाल था और पुत्री का नाम कमाली था। ध्यान दीजिएगा दोनों पे, ठीक है। तो दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि कबीरदास जी का देहांत कब हुआ था या उनकी जो मृत्यु हुई वो कब हुई थी या निधन कब हुआ था? तो ऑप्शन आपको मिल जाएंगे सोलह सौ अस्सी, सत्रह सौ अट्ठावन, पंद्रह सौ सात, पंद्रह सौ अट्ठारह। क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा कबीरदास जी के जो देहांत के हैं यानी निधन के बहुत सारे मतभेद हैं, बहुत सारे अलग अलग डेट हैं या फिर आप कह सकते हैं बहुत सारे सन हैं। तो लेकिन जहाँ तक मैंने रिसर्च किया वहाँ तक मैंने पाया कि उनकी जो देहांत हुआ था, उनकी जो मृत्यु हुई थी वो पंद्रह सौ अट्ठारह में हुई थी, ठीक है। तो ये रहे कबीरदास जी से जो टॉप लेवल के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि एग्जाम में कई बार रिपीट हो चुके हैं, वो मैं आप, आपको इस वीडियो में बताया हूँ। तो अगर आप ये सारे क्वेश्चन रिपीट करके दोबारा वीडियो देखते हैं और अच्छे से समझ के जाते हैं तो I hope Kabirdas ji से रिलेटेड आपको सारे क्वेश्चन एग्जाम में जो पूछे जाते हैं वो क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। आप इंडिया के किसी भी यूनिवर्सिटी या किसी भी कॉलेज के छात्र हो, अगर आपका कोई क्वेश्चन, कोई भी सुझाव, किसी भी सब्जेक्ट का मॉडल पेपर चाहिए तो आप कमेंट करके बता सकते हैं। फिलहाल मॉर्निंग और इवनिंग में दोनों मेरी क्लासेज स्टार्ट हो चुकी हैं। कोई रीज़न की वजह से एक दो दिन से क्लास नहीं हो पा रही थी, लेकिन अब जल्द ही रेगुलर क्लासेज हो जाएंगे, तो आप ज़्यादा से ज़्यादा लोग ज्वाइन करिए, ठीक है। हम आपको मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।